दोस्तों नमस्कार। दोस्तों गजब हो गया, और गजब शब्द वाकई जादुई शब्द है, चमत्कारिक शब्द है, और चमत्कार जनादेश के साथ जुड़ जाए तो क्या होता है। जी, ये delhi का फैसला है आपके सामने, क्योंकि अरविंद kejriwal भी जब पार्टी हेडक्वार्टर पहुंचे और सामने कार्यकर्ताओं का हुजूम था और इन सब के बीच देश भर के तमाम news चैनलों के कैमरे उन्हीं की तरफ मुंह किए खड़े थे। वो जान रहे थे उनकी जुबान से निकला एक एक शब्द इस देश में हर व्यक्ति आज सुनना चाह रहा होगा, और पहला शब्द उनकी जुबान पे गजब ही आया। ये गजब शब्द जो बड़ा आश्चर्य दे देता है। उन्होंने कहा, delhi आपने गजब कर दिया, I love you. गजब यूं ही नहीं होते और शायद चमत्कार यूं ही जनादेश के साथ नहीं जुड़ते, क्योंकि भारतीय संसदीय राजनीति के इतिहास में किसी भी मौके पर किसी भी चुनाव को उठाकर जब आप परखने की कोशिश कीजिएगा, आपको ऐसी जीत नहीं दिखाई देगी। एक ऐसी जीत जिसमें 100 में से 90% जीत एक पॉलिटिकल पार्टी को मिल जाए और उससे पहले वह जिस जीत का बोझा उठाए हुए उसमें पंचानवे फीसदी जीत उसके कांधे पर हो। कल्पना के परे है। 2015 में 70 में से 67 सीट और 2020 में 70 में से 63 सीटों पर जीत। शायद नेहरू भी इतनी बड़ी जीत हासिल नहीं कर पाए, चाहे वो उन्नीस सौ बानवे का चुनाव हो या संतानवे का चुनाव हो। इंदिरा गांधी भी 1971 में इस तरह की जीत हासिल नहीं कर पाई, राजीव गांधी भी नहीं कर पाए और नरेंद्र modi भी नहीं कर पाए। और छत्रपों की कतार में जो आपके जुबां पे जो भी नाम आएगा, चाहे वो एनटीआर का नाम आ जाए या लालू प्रसाद यादव का नाम आ जाए या फिर किसी भी चमत्कारिक तौर पर किसी भी नेता को देखने की कोशिश कीजिएगा तो इतनी बड़ी जीत आपको दिखाई नहीं देगी। इस जीत का मतलब क्या मौजूदा वक्त की वो परिस्थितियां हैं जिन परिस्थितियों की तरफ से इस देश की राजनीतिक सत्ता ने आंखें मूंद ली हैं, या फिर एक ऐसे माहौल है जिस माहौल के भीतर राजनीतिक सत्ता डराती है, कुछ लोभ देती है, कहीं आपके घर के बाहर खड़ी एजेंसी आपको धमकाती है, कहीं पर संविधान का हवाला देकर संविधान को ही खारिज करने की परिस्थितियां भी इस देश में पैदा की जाती है। बावजूद इसके delhi ने एक ऐसा रास्ता चुना जो इस देश को इस बात का एहसास करा सके, डेमोक्रेसी रहेगी तो देश रहेगा, संविधान बचेगा तो देश बचेगा, और लोगों के साथ अगर राजनेताओं के सरोकार होंगे और सरकारी कार्य अगर लोगों के साथ वेलफेयर योजनाओं के साथ जुड़ेंगे तो देश आगे बढ़ेगा।
दिल्ली का फैसला, दिल्ली का जनादेश कमोवेश इसी दिशा में जाता है। अन्यथा वो कौन सी परिस्थितियाँ हैं कि दिल्ली के भीतर न सिर्फ़ प्रधानमंत्री, न सिर्फ़ इस देश के गृह मंत्री, बल्कि सबसे बड़े राजनीतिक दल के लाखों कार्यकर्ता और सबसे बड़े सामाजिक संगठन आरएसएस के हज़ारों स्वयंसेवकों की फौज दिल्ली की गलियों में घूम रही थी। मंत्रियों का हजूम जगह जगह रैलियाँ कर रहा था। कैबिनेट मिनिस्टर शामिल थे। आठ राज्यों के मुख्यमंत्री लगातार अपने अपने तरीके से चीज़ों को परिभाषित करने पर तुले थे। कोई तमगा देता था दिल्ली के मुख्यमंत्री kejriwal को आतंकवादी का, तो कोई तमगा देता था कि किस तरीके से यहाँ पर अराजकता है। क्या कुछ नहीं कहा जा रहा था। इतनी बड़ी फौज और एक शख्स सामने, एक शख्स नहीं था। दिल्ली में तकरीबन एक करोड़ चालीस लाख वोटर हैं जो देश के अलग अलग प्रांतों से आते हैं। प्रांत से मतलब पंजाब से आए हुए बड़ी तादाद में, उत्तर प्रदेश, बिहार, बंगाल, झारखंड, तमिलनाडु, कर्नाटक, महाराष्ट्र, तमाम प्रांतों के लोगों का समागम दिल्ली में ही होता है। और इन तमाम जगहों की स्थितियों को जब नापिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि अगर इस देश के भीतर हर प्रांत को bjp क्यों गवा रही है और bjp ने राष्ट्रीय मुद्दों के आश्रय दिल्ली के भीतर जो सवाल उठा दिए वो नागरिकता से जुड़े सवाल थे, वो हिंदू मुस्लिम से जुड़े सवाल थे, वो भारत पाकिस्तान से जुड़े सवाल थे, वो शाहीन बाग का बिंब था। ये सारे बिंब क्या खारिज कर दिए जनता ने? या जनता ने इस सत्ता को भी एहसास कराया है कि दरअसल हमारे संविधान में भी जो व्यवस्था की गई है वो मिक्स्ड इकोनॉमी की व्यवस्था की है। यानी चाहते तो पूंजीवाद शब्द लिखा जा सकता था, लेकिन नहीं, वहाँ समाजवाद भी था। और पूंजीवाद के आश्रय आप जिस रास्ते पर चल पड़े हैं उसमें तो आप सब कुछ बेच देना चाहते हैं। ना सिर्फ़ पब्लिक सेक्टर को कौड़ियों के मोल आप कॉरपोरेट के हवाले कर रहे हैं, बल्कि आप कॉरपोरेट के मामले में भी सेलेक्टिव होकर इस देश को ही बेचना चाहते हैं। और उस कॉरपोरेट के ज़रिए जो आपको कमीशन मिलेगा, उस कमीशन के ज़रिए आप अपनी पॉलिटिकल पूंजी को बनाकर और कार्यकर्ताओं के हुजूम दो दस करोड़ पार दिखलाते हैं, उसके ज़रिए आप एक आतंकित परिस्थितियों को इस देश के भीतर राजनीतिक तौर पर, सुई के तौर पर लोगों में घोपना चाहते हैं। जी नहीं, दिल्ली का एहसास है लोकतंत्र रहेगा। दिल्ली का एहसास है संविधान को आप खारिज नहीं कर सकते हैं। दिल्ली का एहसास है कि दरअसल एक वेलफेयर स्टेट नाम की सोच होती थी, आपने तो धीरे धीरे आते आते उसे खारिज कर दिया। और शायद इसीलिए congress से लड़ सकती है bjp. नरेंद्र modi बार बार दस जनपद को आईना दिखा सकते हैं, गांधी परिवार के बारे में खूब लकीरें खींच सकते हैं, लेकिन इस देश की जनता जब खड़ी होती है और जनता के बीच से निकला कोई शख्स नेता के तौर पर जब सामने आ जाए तो आपकी जुबान लड़खड़ा जाती है। शायद इसीलिए दिल्ली का जब हम एनालिसिस करने बैठे हैं तो क्या कुछ नहीं कहा गया प्रधानमंत्री की रैली में, क्या कुछ नहीं कहा जा रहा था कैबिनेट मिनिस्टर्स की रैली में और मुख्यमंत्रियों की रैली में।
किन किन शब्दों का इस्तेमाल किया जा रहा था उस पर हम आए, उससे पहले जरा समझ लीजिए कि जो जनादेश आया है उसमें सत्तर में से तिरसठ सीटें आम आदमी पार्टी को मिली है, bjp को सात सीटें मिली है। लेकिन ब्रेकिंग news का एक सिलसिला हम शुरू करते हैं। पहली ब्रेकिंग news, अपने इतिहास के सबसे न्यूनतम फीसदी वोट के साथ congress खड़ी है, उसे सिर्फ चार फीसदी वोट मिले हैं, चार दशमलव दो नौ फीसदी। और इसका मतलब यह है कि दिल्ली में उसे वोट देने वालों की तादाद है तीन लाख पचास हजार आठ सौ इक्यावन। जी, इतने ही वोट मिले हैं पूरी congress को सत्तर सीटों पर जो उसके और उसके सहयोगी खड़े थे, इससे ज्यादा सीट नहीं मिले। इस देश के भीतर के जो अलग अलग छत्रप हैं जो दिल्ली में अपना भाग्य आजमाना चाहते हैं, जिसमें नीतीश कुमार चलकर दिल्ली आ गए, उनके उम्मीदवार भी चुनाव मैदान में दो सीटों पर थे। बीएसपी के थे, जनता दल यूनाइटेड के थे, लोक जनशक्ति पार्टी यानी रामविलास पासवान के थे, शरद पवार यानी एनसीपी के थे, सीपीआई सीपीएम के थे, और इन सब के बीच कोई पसंद ना आए तो एक नोटा भी होता है, लेकिन दिल्ली ने तो वाकई गजब कर दिया। bjp को जो वोट मिले उसकी तुलना अगर आम आदमी पार्टी से करें, उससे पहले इन राजनीतिक दलों की स्थिति देख लीजिएगा। बीएसपी यानी मायावती को मिला शून्य दशमलव छह आठ फीसदी यानी पचपन हजार एक सौ अंठानवे वोट। जनता दल यूनाइटेड को मिला शून्य दशमलव सेवन नाइन परसेंट वोट, जो कि लगभग बासठ हजार होता है, सिक्सटी टू थाउजेंड। लोक जनशक्ति पार्टी को मिला zero point three eight percent यानी तीस हजार नौ सौ अड़तीस वोट। congress को मिले हैं तीन लाख पचास हजार आठ सौ इक्यावन वोट, जो 4.29 परसेंट है। bjp को मिला है 38.74 परसेंट वोट। इसका मतलब यह है कि उसको मिले हैं थर्टी वन लाख इकतीस लाख पैंसठ हजार छह सौ अट्ठाईस वोट। जी, ये bjp का हिस्सा है। और आम आदमी पार्टी को मिले हैं 53.51 परसेंट वोट यानी 43 लाख 65,059 वोट। यानी आम आदमी पार्टी और bjp के बीच भी अंतर तकरीबन 12 लाख वोटरों का है। लेकिन सवाल सिर्फ 12 लाख का नहीं है। congress के साथ ब्रेकिंग news यह है कि congress अपने इतिहास के सबसे न्यूनतम फीसदी वोट के साथ खड़ी है और सबसे ज्यादा उम्मीदवारों की जमानत जब्त हुई है। तिरसठ उम्मीदवारों की जमानत congress की जब्त हो गई। bjp की स्थिति के साथ ब्रेकिंग news है, वो चाहकर भी टू डिजिट में नहीं पहुंच पाई, सिंगल डिजिट में रह गई, सात पे ही आकर खड़ी हो गई। उसका जो अपना कोर वोट बैंक है वो बरकरार रहा क्योंकि उसको अड़तीस फीसदी वोट मिले। आम आदमी पार्टी की स्थिति यह है कि आम आदमी पार्टी के साथ वो सारे लोग जो छह से आठ महीने पहले वोट दे रहे थे नरेंद्र modi को प्रधानमंत्री पद के लिए, उसमें लगभग 20 परसेंट का शिफ्ट सीधे आम आदमी पार्टी के हिस्से में आ गया। इसके मतलब आप जो भी निकालिए, लेकिन इसका सबसे बड़ा मतलब यह है कि भारत की राजनीति अब उस इकोनॉमिक मॉडल को खोज रही है जिस इकोनॉमिक मॉडल का प्रयोग अरविंद kejriwal ने किया है, और शायद ये इकोनॉमिक अल्टरनेटिव मॉडल की जीत है, क्योंकि प्रधानमंत्री ने कमोवेश क्या कुछ नहीं कहा, झोपड़पट्टियों को पक्का मकान देने का जिक्र प्रधानमंत्री ने किया, व्यापारियों को जीएसटी की तिकड़मों से मुक्ति दिलाने का जिक्र प्रधानमंत्री ने किया, मिडिल क्लास को टैक्स में रियायत देने का जिक्र किया और हिंदुओं के दरवाजे पर मुस्लिमों की खौफ का दरवाजा भी खटखटाया शाहीन बाग का नाम लेकर। इतना ही नहीं, उन्हें बटला इनकाउंटर भी याद आ गया। बड़ा मुश्किल सवाल है ये। कोई प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री रहकर जिन मुद्दों को नहीं उठाता है, वो उन रैलियों में आकर एक bjp के कार्यकर्ता और संघ के प्रचारक के तौर पर कहता है, इस मायने में कि उसकी पार्टी को जीत मिल जाए। तो कोई कैसे माने कि इस देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र modi, वो क्यों नहीं माने कि आरएसएस के स्वयंसेवक हैं, वो प्रचारक हैं, वो क्यों नहीं माने कि सिर्फ वो bjp के कार्यकर्ता और उसके नेता भर हैं? कैसे मान लिया जाए? इस देश के गृह मंत्री की स्थिति भी कमोवेश यही है। शायद इसीलिए हमें लगता है कि अब उन परिस्थितियों में झांकने की कोशिश करनी होगी, इसके आगे की राजनीति जाती कहां है। क्या यह मान लिया जाए modi और शाह के राजनीतिक प्रयोग की मियाद अब पूरी हो गई? क्या यह मान लिया जाए कि इस देश में ध्रुवीकरण की राजनीति जो हिंदू और मुस्लिम के नाम पर होती रही, अभी से नहीं, विभाजन के बाद से होती रही, उसकी उम्र delhi ने पूरी कर दी? यह अनंत काल तक नहीं चल सकती है और अब आप इस लाइन पर नहीं रह सकते हैं। क्या यह मान लिया जाए कि जिस तरीके से टैक्स पेयर का पैसा राजनीतिक लाभ के साथ जोड़कर तमाम छत्रप हो या केंद्र में बैठी सरकार हो, ये अपने प्रचार प्रसार में लगाती है, और जिस तरीके से हर योजना को कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से यह सीधे तौर पर कॉरपोरेट को दे देती है कि कॉरपोरेट पूंजी बनाए, शायद इसीलिए तो इस दौर में देश की जीडीपी नीचे जाती है और केंद्र सरकार के सहयोगी और मित्र कॉरपोरेटों के मुनाफा और उनका टर्नओवर ऊपर जाता है। क्या यह मान लिया जाए कि अब इन तीन परिस्थितियों में अंतर आएगा? क्या यह मान लिया जाए कि bjp के भीतर से कोई आवाज उठेगी? क्या यह मान लिया जाए कि आरएसएस में कोई कसमसाहट होगी? क्या यह मान लिया जाए कि अब उन तमाम राज्यों पर एक दबाव होगा कि वो जनता से जुड़े कार्यों को सरकारी कामकाज से जोड़ें और सरकार अपने तौर पर जिम्मेदारी ले कि हां हम ये काम करेंगे? क्योंकि delhi के राजनीतिक प्रयोग को समझिएगा, असंभव सी चीज है। जीडीपी जो delhi की है और delhi का जो बजट है, उस बजट का 27% सीधे सीधे एजुकेशन सेक्टर में लगाया गया। क्या कोई राज्य कर सकता है? कोई भी डबल डिजिट में नहीं आता है। अगर स्थितियां देखिएगा तो 3 से 4% के हिस्से में ही हर किसी के एजुकेशन का बजट है।
क्या दिल्ली के भीतर जो हेल्थ सेक्टर पे खर्च किया गया उतना खर्च देश के बड़े-बड़े राज्य नहीं कर पाते हैं? क्या यह माना जाए कि जिस तरीके से निचले तबके को बिजली और पानी मुहैया कराने की दिशा में दिल्ली बढ़ी, उस स्थिति में अब कोई जिम्मेदारी सरकारें लेंगी या सरकारों के पास मॉडल सिर्फ एक ही होगा कि हम तो कॉरपोरेट के आश्रय चलेंगे और कॉरपोरेट ही रोजगार दे सकता है, वही पूंजी से पूंजी बना सकता है, उसी के ऊपर हमें आश्रित रहना होगा और हम एक बाजार हैं। और आप kejriwal ने एक चुनौती दी निजीकरण को, kejriwal ने एक स्वस्थ प्रतियोगिता शुरुआत की दिल्ली में कि आप भी काम कीजिए, हम भी काम करेंगे, स्कूल प्राइवेट भी चलेंगे, सरकारी भी चलेंगे, हेल्थ सेक्टर जो है प्राइवेट चलेगा, लेकिन पैरेलल में हम सरकारी हेल्थ सेक्टर को भी बढ़ाएंगे। इतना ही नहीं, जो बिजली कंपनियों में जो जिसका निजीकरण था, जो कि एक वक्त में अनिल अंबानी की कंपनी भी वहां पर काम कर रही थी, उनके सामने उन्होंने कच्चा चिट्ठा रखा और बताया इतना पैसा आप बोझ कैसे डाल सकते हैं जब आपका खर्च ही कम हो रहा है। तो क्या ये परिस्थितियां आने वाले वक्त में देश की राजनीति को एक आर्थिक परिस्थितियों से जोड़ेगी? ये सारे सवाल हैं और ये सवाल इसलिए है क्योंकि जिस ध्रुवीकरण की राजनीति की शुरुआत इस देश में आजादी के बाद से हुई थी, वह धीरे-धीरे कितनी पराकाष्ठा पे पहुंच सकती है, यह संविधान संशोधन के साथ और नागरिकता के सवाल के साथ 2020 यानी 2020 में हमारे सामने खड़ा है और इसी को दिल्ली में मुद्दा बनाया गया। क्या यह इस मुद्दे की हार है या इस मुद्दे के उठाने वाले राजनीतिक नेताओं की हार है? क्या यह bjp के भीतर का संकट है? क्योंकि bjp राष्ट्रीय तौर पर जो उपयोगिता अपनी 1980 में पार्टी बनने के बाद से बताती रही, या जनसंघ के दौर में भी चले जाइएगा वो बताती रही, या आरएसएस की अगर शुरुआत को समझिएगा वह भी जो बताती रही, उसमें एक सरोकार की भाषा आपको नजर आ सकती थी। तो क्या यह माना जाए कि नरेंद्र modi bjp को दरअसल इतनी आगे ले जा चुके हैं जहां पर लोगों को सिर्फ नरेंद्र modi दिखाई दे और अमित शाह दिखाई दे? और दिल्ली ही नहीं, हर चुनाव के भीतर में जिस तरीके से कार्यकर्ता वहां पर मौजूद रहते हैं उनकी कोई उपयोगिता होती नहीं है। तादाद बड़ी है लेकिन उपयोगिता क्या है? और सबसे बड़ी बात तो यह है कि जो परसेंटेज ऑफ वोट नजर आया, खासतौर से दिल्ली के उन इलाकों में जहां 70% से ज्यादा वोट पड़े हैं, वहां पर देखने में नजर आया कि मुस्लिम बहुल इलाके हैं वो, लेकिन मुस्लिम और निचला तबका, जो दलित तबका है, जो एससी तबका है और जो गरीब तबका है, उसने बड़े जमकर वोटिंग की और बड़ी तेजी से वोटिंग की। वहां पर भी डगमगा गई bjp की वह कोर टीम, bjp का वह कोर स्ट्रक्चर। तो क्या यह माना जाए कि अमित शाह का जो सांगठनिक स्ट्रक्चर था उस दिल्ली में ढहढा कर गिर गया, क्योंकि उसके भीतर की वोटिंग कम होती चली गई। और इस बात का जो जिक्र था कि पिछली बार की तुलना में जो लगभग 5% वोट कम पड़े हैं, और वो जब एनालिसिस किया जा रहा है तो उस एनालिसिस में एक बात निकल कर आती है कि इस 5% में से तकरीबन 4.5% वोट bjp के ही नहीं पड़े।
आम आदमी को घाटा 0.5 परसेंट का हुआ है और शिफ्ट जो वोट हुआ है वह बड़ी तादाद में congress का वोट शिफ्ट हो गया है। यहाँ congress का ज़िक्र करने की आज ज़रूरत है या नहीं है? congress एक सबसे पुराने राजनीतिक दल के तौर पर और दिल्ली में उसमें चार परसेंट, साढ़े चार परसेंट का वोट आना और दिल्ली की इतनी बड़ी तादाद में उसको वोट जो मिला वो सिर्फ़ अगर तीन लाख पचास हज़ार आठ सौ इक्यावन वोट मिले तो इससे बड़ी त्रासदी congress के लिए हो नहीं सकती है। इसमें कोई दो मत नहीं है। लेकिन सवाल है कि जो मुद्दे थे, उन मुद्दों के भीतर झांकिएगा तो तीन बात निकलकर बहुत साफ़ तौर पर आ रही है। वेलफेयर स्कीम अगर आप ऐलान करते हैं तो अब ज़िम्मेदारी बजट के साथ और इंप्लीमेंटेशन के साथ स्टेट को लेनी होगी। स्टेट सारी चीज़ें प्राइवेट सेक्टर को नहीं दे सकता है। दूसरी बात, जिस बेरोजगारी के हत्थे आप चढ़ चुके हैं इस देश के भीतर में और आपके पास कोई इकोनॉमिक विजन नहीं बच रहा है, ऐसे में आप उस पैसे को जो जनता के ज़रिए पैसा आता है उसे जनता को लौटाने के बदले अगर आप कॉर्पोरेट को ट्रांसफ़र कर रहे हैं, इसे अब आपको रोकना होगा। और राष्ट्रवाद की जो सियासी परिभाषा गढ़ी गई है और पाकिस्तान को लेकर जो सियासी घृणा पैदा करते हुए इस देश को बांटने की कोशिश जो की गई, संवैधानिक संस्थानों को जो सत्तानुकूल बना दिया गया और उन्हें ही ढाल बना दिया गया, वो ढाल हर तरीके से है। वो सुप्रीम कोर्ट के तर्ज पर भी है, वो इलेक्शन कमीशन के तर्ज पर भी है, वो सीबीआई के तौर पर भी है, वो IT या ईडी के तौर पर भी है, वो सीएजी के तौर पर भी है। उन लोगों को अपने तौर पर जो खौफ पैदा किया गया, यानी आपने हर उस हथकंडे का इस्तेमाल किया, फिर भी दिल्ली नहीं डरी, गजब तो है। और फिर भी दिल्ली के लोगों ने वोट इस लिहाज से किया जहाँ पर आपका कोई मुद्दा किसी भी स्तर पर किसी भी कॉन्स्टिट्यूएंसी में ना टिक पाए, क्योंकि जो फेरिस्त निकल कर आती है वो फेरिस्त वाकई शानदार है। उसका एक ढांचा समझने की कोशिश कीजिए। झोपड़पट्टी बहुल चौदह सीट हो या रईस और सरकारी बाबुओं की कॉलोनी समेटे हुए ग्यारह सीट, या फिर मिडिल क्लास और छोटे व्यापारियों की बहुसंख्य वोटरों वाली सत्रह सीट, सभी जगह पर kejriwal का जादू चल गया। और मुस्लिम बहुल इलाकों की नौ सीट पर भी kejriwal का असर रहा। और बिहार, यूपी, बंगाल, झारखंड से दिल्ली में जो रोज़गार की तलाश में पहुँचते हैं, जिन्हें पुरबिया वोटर कहते हैं, उनके मातहत आने वाली उन्नीस सीटों पर भी आम आदमी पार्टी का असर रहा। ये कैसी सियासत हो सकती है जिस सियासत में कोई कह नहीं रहा है, सिर्फ़ बता रहा है हमने ये काम किया है। और दूसरी तरफ़ जो bjp ने राजनीतिक लकीर खींची, उसने कमोवेश हर का नाम लिया, उसने झोपड़पट्टी वालों का नाम लिया, रईसों का नाम लिया, नौकरशाहों का नाम लिया, मिडिल क्लास का नाम लिया, जो दिहाड़ी मजदूर है उनका नाम लिया, मुस्लिमों का नाम लिया, पुरबिया वोटरों का नाम लिया, क्या कुछ नहीं किया, सब नाम लिया। और इन सब के लिए इतनी बड़ी तादाद में फौज जो उतारी गई, बावजूद इसके कोई असर नहीं हुआ। तो क्या यह माना जाए कि जो बजट kejriwal ने रखा उसमें शिक्षा, स्कूल, अस्पताल, पानी, बिजली, दिल्ली के खजाने से ही वो पैसा दिया जा रहा था और बजट में उसकी व्यवस्था की गई, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि इस देश के टैक्स पेयर का पैसा जो पहुंचता है सरकारों के पास, वो सरकारें टैक्स पेयर का पैसा ही उन टैक्स पेयर्स को नहीं लौटा पाती है योजनाओं के जरिए या उनके अनुकूल कार्यों को करके। kejriwal ये कर रहे थे, यही है वो अल्टरनेटिव इकोनॉमी, जिस इकोनॉमी ने नया पाठ इस देश को दिया है कि पॉलिटिक्स कहने पर नहीं चल सकती है। और यहीं से एक आखिरी सवाल निकलता है, जब किसी की साख खत्म हो जाए तो उसका कहा हुआ हर वक्तव्य सिवाय पॉलिटिक्स के कुछ नहीं होता है। और ध्यान दीजिए, प्रधानमंत्री modi या bjp या bjp से जुड़े तमाम नेता या फिर कैबिनेट मिनिस्टर्स भी जिन बातों का जिक्र कर रहे थे, साख खत्म हो गई है, भरोसा और उम्मीद आपसे नहीं बच पा रही है। इसीलिए आप जो भी शब्द कहते हैं, जो भी ऐलान करते हैं, उसे सुनना तो मजबूरी है, क्योंकि हमारे सामने news चैनलों का एक भोंपू का संसार है जो अपनी बातों को, आपकी बातों को लेकर आएगा और उसी डिजाइन में हमें समझाने की कोशिश करेगा, ठीक उसी तरीके से जिस तरीके से आज चुनावी जीत के बाद kejriwal के लिए कसीदे गढ़ने की स्थिति में वो तमाम news चैनलों को आना पड़ा, लेकिन बावजूद उसके कुछ चैनल टटोल रहे थे। congress अगर मजबूत होती तो kejriwal ऐसे नहीं जीत पाते। नहीं, सवाल ये नहीं है। सवाल है कि जब साख खत्म होती है तो फिर जब सारे वक्तव्य लफाजी लगने लगते हैं तो वो लफाजी वाले शब्द चाहे आप सड़क पर कहें या संसद में कहें, लोगों का भरोसा नहीं जागता है, क्योंकि टैक्स पेयर के पैसे का आप उपयोग क्या करते हैं, यह दिल्ली ने एक सिखाया है पाठ। हालांकि दिल्ली के साथ एक पॉजिटिव स्थिति है, दिल्ली देश की राजधानी है, उसके बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर जो आउटर दिल्ली के रहते हैं उसको दिल्ली सरकार को खड़ा करना नहीं है, उस रूप में केंद्र को करना होगा, खासतौर से एनएच किनारे में बनाना है या जिस रूप में डेवलपमेंट एक करना है, एक जिम्मेदारी केंद्र की होगी। लेकिन बावजूद इसके अगर बजट का रेशियो देखिएगा तो वह लोक कल्याणकारी योजनाओं में सबसे ज्यादा ऐलान के तौर पर नहीं लगाया गया, बल्कि जिम्मेदारी ली गई। यानी ये किसान सम्मान निधि की तरह नहीं है जिसमें प्रधानमंत्री ने कहा कि हर चार महीने में दो हज़ार आपके अकाउंट में पहुंच जाएगा, और कर्नाटक पहुंच के उन्होंने एक बटन दबा दिया कि देखिए पहुंच गया ना आठ करोड़ किसानों के यहां। लेकिन हकीकत की स्थिति यह है कि सिर्फ तीन करोड़ लोगों को दिया गया था और उस दिन जो बटन दबाया गया था, जो दो जनवरी को बटन दबाया गया था, वो फेक बटन था।
क्योंकि दो तीन करोड़ किसानों को पहले ही पहुंच चुका था पैसा, क्योंकि दिसंबर से वो शुरू होता था, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, चार महीने में दो हज़ार, तो दिसंबर के शुरू में पहुंच गया था। यहां पर यह है कि हम इस काम को पूरा करेंगे और उस काम के लिए यह बजट एलोकेट किया जा रहा है। इसीलिए ध्यान दीजिए कि केंद्र की कोई भी योजना जिसमें बजट का ऐलान होता है उसको इंप्लीमेंट करने के तौर तरीके हैं ही नहीं। तो क्या दिल्ली का यह मैसेज है कि अब आपकी बातों में नहीं आएंगे, या फिर आप जो कहते हैं वो सिर्फ लफाजी में बातें गुम हो रही हैं? और एक तीसरी बात यहां से निकलती है, क्या अरविंद kejriwal अब सिर्फ दिल्ली के नेता हैं? एक दूसरा सवाल, जिस रूप में नीतीश कुमार बिहार से चलकर दिल्ली आए ये बताने के लिए कि आप bjp को वोट दीजिए, हमें वोट दीजिए, पूरबिया के आप लोग हैं, हम भी पूरब के हैं, हम बिहार के मुख्यमंत्री हैं, आप वहां पर आएंगे तो आपको सुविधाएं देंगे, ये सारी बातों का जिक्र कर गए, लेकिन उनके हिस्से में आया एक फीसदी से भी कम वोट, शून्य पॉइंट सेवन नाइन परसेंट, यानी दिल्ली के लगभग सिर्फ बासठ हजार लोगों ने जनता दल यूनाइटेड को वोट दिया। अब वहां पर चुनाव भी होने हैं, इसी साल अक्टूबर में होने हैं। तो क्या यह माना जाए कि अब दिल्ली के संदेश के साथ देश के तमाम छत्रपों के भीतर एक मैसेज गया है और वो मैसेज bjp के लिए खतरे की घंटी है, क्योंकि जिस दिन वोटिंग हो रही थी उस दिन शिवसेना भी bjp को रोकने के लिए kejriwal के पक्ष में कसीदे गढ़ रही थी। ये अपने आप में एक ऐसी स्थिति है जिसका नियम बड़ा साफ है कि मौजूदा वक्त की राजनीति हिंदुत्व के आसरे नहीं देखेगी, मौजूदा वक्त की राजनीति और सियासत सिर्फ ध्रुवीकरण के तौर पर नहीं देखेगी और मौजूदा वक्त की स्थिति आपकी लफाजी को नहीं सुनेगी। इस बात का एहसास है कि अब शिवसेना का भी मुख्यमंत्री महाराष्ट्र में है, उसे भी काम करके दिखाना होगा अगर वह kejriwal की तारीफ करता है तो। नीतीश कुमार जो लफाजी करने दिल्ली आ गए उन्हें भी वहां काम करना होगा, यानी नहीं तो वैकल्पिक इकोनॉमी के साथ कोई पॉलिटिकल पार्टी आकर खड़ी हो जाएगी और bjp का कद तो नरेंद्र modi के साथ इतना बड़ा हो गया है कि क्या वाकई नरेंद्र modi की हार के बाद bjp का वाकई कोई नाम लेवा नहीं रहेगा, वो इतने अंधियारे में चली जाएगी। ये तमाम परिस्थितियां दिल्ली के चुनाव से निकली हैं। और आखिरी मंथ खासतौर से वोटरों के लिहाज से हिंदुस्तान की शिराओं में या रगों में जब हम बार-बार कहते हैं कि सिर्फ और सिर्फ डेमोक्रेसी दौड़ती है और आप डेमोक्रेसी की गर्दन पे उंगलियां मत रखिए। हिंदुस्तान उन परिस्थितियों को, भारत उन स्थितियों को जीना चाहता है जहां पर उसको इस बात का एहसास है कि सरोकार भी चीजें होते हैं, सहभागिता एक चीज होती है, सद्भाव एक चीज होती है, शांति प्रिय देश है हम। आप हमें डराइए मत, राफेल के नाम पे भी मत डराइए।
और बालाकोट के नाम पर भी मत डराइए। सेना में कमांडर का पोस्ट क्रिएट कर कर इस देश की सेना को राजनीतिक चेहरा मत बनाइए। इस देश के संवैधानिक संस्थानों को रहने दीजिए जो चेक एंड बैलेंस का काम करते हैं। सबको ही अगर इस देश के प्रधानमंत्री के लिए काम करने लगेगा तो दिल्ली के में हश्र जो हुआ है, उस हश्र से बुरा हश्र शायद इस देश की राजनीतिक मैदान में ही हो जाएगा और उसके बाद कोई नाम लेवा नहीं रहेगा। और दिल्ली में चूंकि अलग अलग प्रांतों से लोग यहां पर आते हैं और दिल्ली के अपने बाशिंदे नहीं के बराबर है। दिल्ली तो कितनी बार उजड़ी है, कितनी बार बसी है। इन तमाम परिस्थिति में असल मुद्दा यही है, ये सारे लोग कल दिल्ली से बाहर जब निकल कर जाएंगे अपने अपने जड़ों की तरफ, वो उन जड़ों को बतलाते हैं अलग अलग प्रांतों में जाकर दिल्ली का मतलब ये है, और यही kejriwal को राष्ट्रीय नेता के तौर पर स्थापित करता है। सवाल यही है, जो शून्यता modi के सामने नजर आती थी, क्या वो शून्यता भरने की दिशा में अब कदम बढ़ेंगे kejriwal के, या kejriwal खामोशी के साथ अपने इकोनॉमिक मॉडल को धीरे धीरे और मजबूत बनाएंगे और राष्ट्रीय तौर पर संदेश तमाम छत्रपों को देंगे कि आपके लिए हम ही असल में नेता हैं और आप हमारे पीछे खड़े हो जाइए। इंतजार करना होगा। आम आदमी पार्टी दिल्ली के बाहर कदम बढ़ाती है और पहला कदम क्या वो बिहार होगा, और बिहार में अगुवाई कौन करेगा? क्या प्रशांत किशोर करेंगे? ये सवाल है सारे। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। इतिहास में ऐसे क्षण बड़े कम आते हैं जिस क्षणों को लेकर आप राजनीतिक तौर पर उन स्थितियों को महसूस करने लगे जहां इस देश के वोटरों का महत्व है। महात्मा गांधी ने यही तो कहा था, जिस दिन इस देश का वोटर समझ जाएगा, इस अंग्रेजी हुकूमत की तर्ज पर कार्बन कॉपी के साथ सिर्फ चमड़ी बदली हुई सियासत को पलट के रख देगा। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।